बड़े मन्थन के बाद आखिरकार कॉंग्रेस के उमिद्वारों की सूची आ चुकी है लगातार जो नौ लोग स्वासीटों की हम बात करें वहाँ पर कॉंग्रेस के उमिद्वार उर्तरते वे नजर आ रहे हैं हमारे साथ कॉंग्रेस के परदे सद्यक्स उदेवान जी बात करते थे आप भी किते की समय आने पर सूची देखने को मिलेगी आप सूची आच चुकीया किस तरह की तैयारी सर्क्राउब आप देखे रहें कि सूची जिस तरह से आई है और लोगों के अंदर जितना है उसका रिस्पोंस मिला है जो उत्सहा जो उमंग जो लोगों के है एकदम ये संकेत गया है सिधा कि कॉंग्रेस पार्टी बारी बहुमत से पूरे हरियना प्रदेश में आने जा रही है और ये सा है और उसमें से हम दावेदारों में से चिनहित कर रहे हैं हलाकि अब उमिद्वार ग्राउंड में है जिस तरीके से भीवानी महिंदगल की बात करते हैं सुची चोधरी वहां से दावेदार थी गुरुगराम में हलाकि आप लोगों नहीं उता रहा है इसी तरीके से अलग बहुत अच्छी टीम है और करनाल में जो लोगों का जो फीड़ बेक था वो उसके पक्षमा था और इसलिए वो बहुत मजमूती से चुनाब लड़ेगा और जीतेगा उसी तरह से जो इस तरह से आपने कहा सुरुती के बारे में वहां पर दान सिंग को कंडिडेट बनाया उस इलाके में उनका अच्छा वर्चस्प है जो अहीर बेल्ट में वो टॉलस्ट लीडर है कॉंग्रेस पार्टी के और साथ में जो बेवानी का एरिया जो पढ़ता है बेवानी उनका खुद उनका जो गाम बेवानी में पढ़ता है बेवानी के साथ ही तो वहां लोगों क कि सबकी डिमांड को देखते हुए कॉंग्रेस नित्रतुने दोनों का विचार करते हुए दोनों पक्षों की बातों को पूरी गौर से देखते हुए और इसमें लंबा पीरेड भी समय भी लगा दोनों अच्छे अमीदवार थे हमारे पास हर सीट पर कई-कई उमीदवार अ सुरुती के लिए आगे सारव पढ़ा है अभी चार मिन बाद चुनावारा है वेदान सबाका भी और आगे सारव पढ़ा है वरकिंग प्रिजिडेंटर पार्टी की अच्छा है मिल करके चुनाव लडेंगे हिसार में बड़ा दाव आप लोगों ने फिर से खेला है जेपी परकास जी जो वहां से है पूर केंद्रिय मंत्री भी उनको दुवारा से मोका दिया है जो जानकारी थी और उमीद थी कि जो बीजेपी में थे बिरजिंदर चिंग वो कॉंग्रेस में आये थे उनके फादर वो मेंबर पार्लेमेंट चुने गए वहां से केंद्र बा मंत्री भी रहे हैं दो बारे मेले भी रहे हैं ये तो चुनाव की प्रक्रिया चली रही थी तब ही ब्रजेंदर सिंग जी आये पार्टी जोन की पुराना परवार था वो भी 40 साल उन्होंने कॉंग्रेस में बिता प्रकास का एकमें फैसला हुआ है वह तो पराणे अपने कॉंग्रेस के निता है वह मजबूति के साथ में लड़कर के वहां से जापरकास जीतेगा आगे आने वाला समय में सबको मान सम्मान मिलेगा सर जिस तरीके से आप बात करें कॉंग्रेस के उमिदवार भी ग्राउड में हैं आप भी लगाता आप लोगो के बीच उमिदवारों के पक्ष में बोट मांगते वे नज़र आएंगे नॉमिनेशन पर किरिया है, सर किन की डेटों को कौन कौन से नेता नॉमिनेशन करते वे नजर आएंगे और कहां कहां आप जाते वे नजर आएंगे? Nomination का अभी Coach Candidator से Time तैय हो गया है Coach Candidator भी है अभी संपर्क में हैं बात्चित कर रहे हैं कि पर निखवानों किस दिन उनको nomination carna ना है तो वह अभी तैय होंगे अभी तक चो अभी तैय हुआ है पहली तारीक को हम Sonipattar Krinal में nomination कराने जाएंगे दू तारिक को हम अम्बाला कुरक्षित्र में नोमिनेशन कराएंगे, तीन तारिक को नार नोल में नोमिनेशन कराएंगे, चार तारिक को डिपेंदर जी का नोमिनेशन कराएंगे, और छे तारिक को जपरकास जी का नोमिनेशन कराएंगे, बाकी जो कंडिडेट हमारे हैं उनके स साथ विचार करके कब वो किस दिन नॉमिनेशन करना है उसे साफ समत्य करेंगे। बीजेपी का सूपड़ा साफ होना निश्यत है। इन्होंने जो काम किये हैं जो दस साल की इंकमेंशी के साथ वो पहले तो पुलवामार बाला कोट ले गया उनको राष्टवाद का। लेगन अब इनके करम आ गया रहे हैं। अब लोग करमों पर प्रशन पूछ रहे हैं कि अब आपने क्या किया कि जब किसाना अंदोलन चल रहा था उस समय आप कहां थे। जब हुमारी बेटियों के अस्मत लूटी जा रही थी तब आप कहां थे। अब प्रशन पूछा जा रहा है कि आज हरियाना बेरोजगारी में नंबर एक पर क्यों है। आज प्रशन पूछे जा रहा है। अब सवाल पहले सवाल नहीं पूछे जा रहे था। राष्ट-बाध में लोग बह गई थे पुलवामा और बाला कोट में। अब वो भी पूछे जा रहा है कि पल्वामा के शहिदों का क्या हुआ उसकी जांच क्यों नहीं सामने आई अब तक पूछे जा रहा है कि उसमें पल्वामा में जिसकी डूटी थी डियेस्पी देवंदर सिंगी उसका क्या हुआ जो गरफ्तार हुआ था एक उगरबादी के साथ में आजकर उसके बारे में क्या है तो ये सवाल पूछे जा रहे हैं सवाल लोग जानना चाह रहे हैं खबर अभी तक से बातचीत करने के लिए तो ये थे हर्याना कॉंग्रेस के परदेसर द्यक्स उदेवान जी दो की तमाम मुद्दों को लेकर खबर अभी तक से खास बातचीत कर रहे थे मेरे सजोगी लक्षा के साथ राज़ा पटेल दिल ली खबर अभी तक